Hello everyone, good morning to all, welcome back to Oliveboard, myself Pooja and आज हम डिस्कस करने वाले हैं 12 March के करंट अफेयर्स। जब मैं करंट अफेयर्स बना रही थी तभी एक नोटिफिकेशन आया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नोटिफाई किया है CAA, citizenship amendment act. क्या होता है ये, क्या क्या नागरिकता के प्रोविजन है, किन किन को नागरिकता दी जाएगी, कब इसे पार्लियामेंट ने पास किया था और क्या बातें यहाँ पे की गई हैं। इन सारी बातों को हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, मतलब कल के सेशन में डिस्कशन करेंगे, क्योंकि आज ऑलरेडी सेशन बहुत लेंदी हो गया था, न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा हो गई थी। Because आज हमें academic award means Oscar award पे डिस्कशन करना है, प्रिट्जकर प्राइज पे डिस्कशन करना है, संतोष ट्रॉफी के ऊपर डिस्कशन करना है और कुछ नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ भी हैं। सो इसलिए उस टॉपिक को मतलब CAA को कल हम डिटेल में डेफिनेटली डिस्कस करेंगे। ओके, हम बात करते हैं आज के क्लास के करंट अफेयर्स की PDF के बारे में। सो आज के क्लास के करंट अफेयर्स की PDF आपको हिंदी और इंग्लिश में मिल जाएगी हमारे टेलीग्राम पे, एंड टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, या फिर सिंपली सर्च कीजिएगा current affairs with Pooja ma'am, तो भी आप मेरे टेलीग्राम तक पहुंच जाएंगे। क्लियर? अब यहाँ पर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम जैसे कि SSC, railway, NDA, CUET या फिर CDS exam है, अभी CPO exam है आपका, स्टेट एग्जाम, UPSC exam, सभी के लिए ये करंट अफेयर्स बेनिफिशियल है। तो अगर आपके कोई भी फ्रेंड इन पर्टिकुलर एग्जाम से प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके साथ आप लिंक को शेयर कर सकते हैं, जिससे ये करंट अफेयर्स उन तक भी पहुंचे और हमको भी मोटिवेशन मिले। क्लियर है? सो स्टार्ट कर लेते हैं आज का सेशन। वीडियो को एंड तक देखना है और एंड में क्वेश्चन ऑफ the day है जिसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे हम ऑस्कर अवार्ड्स के बारे में। तो इस बार के ऑस्कर अवार्ड में अगर आप देखोगे तो एक पिक्चर है जिसका नाम है ओपनहाइमर। ओपनहाइमर मूवी को 7 अलग अलग कैटेगरीज में अवार्ड मिले हैं। तो आइए हम एक एक करके इन अवार्ड्स की कैटेगरी को देखते हैं। 96 एनुअल एकेडमिक अवार्ड, जिन्हें हम कहते हैं ऑस्कर अवार्ड, रिसेंटली डिस्ट्रीब्यूट किए गए। सबसे ज्यादा नॉमिनेशन जो किया गया था वो 13 कैटेगरी में किया गया था ओपनहाइमर को, और ओपनहाइमर ने 7 ऑस्कर्स को जीता है। ठीक है, जिनमें से कुछ आप यहाँ पे कैटेगरी देख पा रहे हैं। बेस्ट पिक्चर ओपनहाइमर है, बेस्ट एक्टर सिलियन मर्फी है जो कि ओपनहाइमर के ही एक्टर है, best director Christopher Nolan Oppenheimer, best supporting actor Robert Downey Junior, ये भी ओपनहाइमर से हैं, बेस्ट सिनेमेटोग्राफी ये भी ओपनहाइमर। तो आप देख सकते हैं ये 5 कैटेगरी हमने डिस्कस की, ये सब ओपनहाइमर को ऑस्कर दिया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर हम बेस्ट एक्ट्रेस। तो बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड दिया गया है इमा स्टोन को पुअर थिंग के लिए।
Best animated feature film the boy and the heroes. Next है best international feature the zone of interest, United Kingdom की पिक्चर है, यूके की है the zone of interest. Best documentary feature है 20 days in Mariupol, important है ये, थोड़ा सा याद रखेंगे। Best documentary feature 20 days in Mariupol. And best original song what was I made for, Barbie. Done. इस साल ऑस्कर अवार्ड में आप देखेंगे कोई भी इंडियन को अवार्ड नहीं मिला है, लेकिन अगर आप प्रीवियस ईयर उठाएंगे तो आप देख सकते हैं ये कुछ सालों की लिस्ट है जहां पर इंडियन जिन्हें ऑस्कर दिया गया है। <laughs> जैसे कि लास्ट ईयर हम बात करते हैं बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग के बारे में, नाटू नाटू जो सॉन्ग था जिसके डायरेक्टर कौन थे, बेसिकली MM खीरावनी थे, उनको ये अवार्ड मिला था 2023 में। सबसे पहली पर्सन जिनको ऑस्कर अवार्ड दिया गया था वो है best costume designer Bhanu Athaiya in 1983। ये कुछ पर्सन हैं जिनको प्रीवियसली आप देखेंगे ऑस्कर अवार्ड दिया जा चुका है, तो एक बार इनके नाम याद रखिएगा। <coughs> कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि इनमें से वो कौन से पर्सन है जिनको ऑस्कर नहीं दिया गया, तो आपको पता होना चाहिए ना कौन से पर्सन है जिनको ऑस्कर मिला है। अब हम बात कर रहे हैं आर्किटेक्ट की फील्ड में दिया जाने वाला सबसे बड़ा अवार्ड, जिसको हम आर्किटेक्चर का नोबेल प्राइज भी कहते हैं। हम बात कर रहे हैं प्रिट्जकर प्राइज के बारे में, ठीक है। प्रिट्जकर प्राइज 2024, ये अवार्ड एक जापानीज आर्किटेक्ट है जिनका नाम है रिकिन यामामोटो, इनको ये अवार्ड दिया गया है 2024 का प्रिट्जकर आर्किटेक्ट प्राइज, और ये 9th number के जापानीज पर्सन है जिनको प्रिट्जकर प्राइज दिया जा रहा है, ठीक है। प्रिट्जकर प्राइज जो है इसको हम आर्किटेक्चर नोबेल प्राइज के नाम से भी जानते हैं। 1979 में इस अवार्ड की शुरुआत होती है और $1 लाख, $1 लाख यहाँ पर प्राइज मनी होती है जो प्राइज दिया जाता है। तो आपको याद रखना है जापान के आर्किटेक्ट है जिनका नाम क्या है, रिकिन यामामोटो। नेक्स्ट, अब ये पर्सन आपको किसी पेपर के किसी सेट में मिलेंगे, ठीक है। मैं बात कर रही हूँ देवेंद्र झाझरिया के बारे में। इन्होंने ओलंपिक्स में भी हमारे लिए मेडल ला के दिया था और अभी फिलहाल इन्हें para Olympic committee of India का प्रेसिडेंट बनाया गया है, ठीक है। 2 time para Olympian gold medalist Devendra Jhajharia was selected unopposed as a para Olympic committee of India, ठीक है। पैरा ओलंपिक कमेटी के जो प्रेसिडेंट थी वो दीपा मलिक थी, तो दीपा मलिक को सक्सीड कर रहे हैं देवेंद्र झाझरिया। अब इनका स्पोर्ट क्या है, तो ये नीरज चोपड़ा की तरह ही जेवलिन थ्रो से एसोसिएटेड है, मतलब भाला फेंक से इनका संबंधित है।
2004 में इन्हें गोल्ड मेडल मिला था एथेंस के ओलंपिक्स में और 2016 के रियो पैरा ओलंपिक्स में भी इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। इसके अलावा जो लास्ट ईयर हमारे टोक्यो ओलंपिक्स हुए थे ना, टोक्यो पैरा ओलंपिक्स में 2021 में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था। अर्जुन अवार्डी भी हैं, पद्म अवार्डी भी हैं। इन्हें पद्म भूषण मिला था 2022 में और पद्मश्री मिला था 2012 में। वहीं अर्जुन अवार्ड इन्हें 2004 में दिया गया था। ठीक है, Para Olympic Committee of India का फॉर्मेशन 7 अगस्त 1994 में हुआ था, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर है और इसी के प्रेसिडेंट बन गए हैं बेसिकली देवेंद्र झाझरिया। अब कुछ और अपॉइंटमेंट हुई है, जैसे कि वाइस प्रेसिडेंट कौन बने हैं, तो आर चंद्रशेखर एंड सत्यप्रकाश सांगवान को बनाया गया है। सेक्रेटरी जनरल कौन है, जयवंत हमनवर है और ट्रेजर डिपार्टमेंट कौन संभाल रहा है, तो सुनील प्रधान संभाल रहे हैं। ठीक है, समझाने के लिए बस लिख दिया कि ये कुछ अपॉइंटमेंट है, तो मुझे नहीं लगता कि रिमेनिंग अपॉइंटमेंट पूछे जाएंगे। अगर कुछ पूछना होगा तो देवेंद्र जी का नाम पूछेंगे, इनका स्पोर्ट पूछेंगे और इनकी अवार्ड की कैटेगरी, जैसे कि आपने देखा पद्म भूषण, पद्मश्री और अर्जुन अवार्ड इन्हें दिया जा चुका है। ठीक है, चलिए अब ये पेयर बहुत इंपॉर्टेंट है, सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी का। ठीक है, बैडमिंटन से एसोसिएटेड है दोनों प्लेयर, तो सात्विक साईराज और Chirag Shetty win French Open badminton title, तो डबल कैटेगरी में इन्होंने इस टाइटल को जीता है। ठीक है, तो French Open badminton title double category में सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी ने जीता है। वहीं अगर हम मेन सिंगल और वीमेन सिंगल की बात करते हैं तो मेन सिंगल में देखेंगे आप चाइना के प्लेयर हैं जिनका नाम है वाई क्यू she, और वीमेन सिंगल का टाइटल एन से यंग ने जीता है जो कि साउथ कोरिया से, और ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इनके बारे में पूछा जाता है, इनका नाम आपको याद रखना है इनकी कंट्री के साथ। ठीक है, एन से यंग साउथ कोरिया की और वीमेन सिंगल का टाइटल इनको मिला है। अब बात कर लेते हैं बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के बारे में। ये एक इंटरनेशनल गवर्निंग बॉडी है जो कि हमारी कंट्री में और पूरे वर्ल्ड में बैडमिंटन के टूर्नामेंट्स को कंडक्ट कराती है। ठीक है, पहले हम इसे इंटरनेशनल बैडमिंटन फेडरेशन के नाम से जानते थे 1934 में, लेकिन बाद में इसको चेंज कर दिया गया वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन के रूप में 2006 में। 201 मेंबर नेशन है और जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है, कुआलालंपुर मलेशिया में आपको इनका हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा। डन है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पर्सन थे और अवार्ड्स थे जो हमने डिस्कस किए हैं। एक दो बार पढ़ेंगे चीजें याद हो जाएंगी। सात्विक साईराज, चिराग शेट्टी का नाम नहीं भूलना है। जापान के आर्किटेक्ट का नाम नहीं भूलना है जिनको प्रिट्जकर प्राइज मिला था। इसके अलावा आपको क्या याद रखना है, देवेंद्र झाझरिया का नाम याद रखना है, उनका स्पोर्ट याद रखना है और उनका स्टेट भी आप थोड़ा सा देख लेंगे। नेक्स्ट आपको याद रखना है ओपनहाइमर के डायरेक्टर एक्टर के बारे में। ठीक है, ओपनहाइमर मूवी किसी एग्जाम में पूछी जा सकती है क्योंकि रिसेंटली उनको बहुत सारे जो आपके अवार्ड्स हैं वो मिले हैं। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं नेशनल न्यूज।
तो फर्स्ट नंबर पे बात करते हैं Swachhata green leaf rating certificate of recognition. तो रिसेंटली देखते हैं department of drinking water and sanitation ने कोलेब्रेशन किया था मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म से, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म और drinking water department of drinking water and sanitation ने कोलेब्रेशन किया और इन्होंने कहा कि जो हमारी टूरिज्म इंडस्ट्री है उसको हमें प्रमोट करना है। आप घूमने कब जाओगे? जब कोई जगह नीट एंड क्लीन होगी, साफ सफाई होगी, उसी जगह पे आप घूमने जाओगे ना। तो टूरिज्म को प्रमोट करने के लिए हमें स्वच्छता पर ध्यान देना जरूरी है। इसलिए यहाँ पे Swachhata green leaf rating initiative को लॉन्च किया गया है। लॉन्च किसने किया है आपने देख लिया, ठीक है। अब यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे देखेंगे आप Bison resort in Madai Madhya Pradesh, इसको first 5 Swachhata green leaf rating certificate दिया है और इन्होंने एक टूरिज्म के सेक्टर में एक बेंचमार्क सेट किया है, ठीक है। तो आपको बाइसन रिजॉर्ट के बारे में पता होना चाहिए, मध्य प्रदेश में है, जिसको Swachhata green leaf rating 5 rating certificate recently दिया गया है। इस प्रोजेक्ट को पायलट बेसिस पे रन किया था। It was conducted at Pahalgam district, Anantnag, Jammu and Kashmir and Kaziranga national park. Pilot basis पे प्रोग्राम को लॉन्च किया था। क्वेश्चन कैसा बनेगा? सिंपल सा क्वेश्चन बनेगा। Bison resort Madhya Pradesh recently become the first tourist facility to obtain the first 5 Swachhata green leaf rating certificate. अभी हमने देखा कि बाइसन रिजॉर्ट पहला ऐसा बन गया है जिसको ये 5 Swachhata green leaf rating certificate दिया गया है। पूछा जा रहा है इस इनिशिएटिव को किसने लॉन्च किया था, तो मैंने आपको दो डिपार्टमेंट बताए थे, कौन कौन से डिपार्टमेंट थे। एक तो मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म है और आपका department of drinking water and sanitation which is comes under the ministry of Jal Shakti. मतलब मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति और मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म ने मिलकर इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया है, बेसिकली टूरिज्म इंडस्ट्री को प्रमोट करने और उसे स्वच्छ बनाने के लिए। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बात करते हैं। अगली न्यूज क्या है? सुभाष अभिनंदन, ठीक है, नाम से समझ में आ रहा है सुभाष चंद्र बोस जी की लाइफ से रिलेटेड ही आपको कुछ देखने को मिलेगा। तो minister of state for parliamentary affairs and the culture minister Arjun Ram Meghwal ने रिसेंटली एक डिजिटल एग्जीबिशन लॉन्च किया है 11 march को न्यू दिल्ली में, जिसका नाम है सुभाष अभिनंदन। बेसिकली अभी रिसेंटली क्या हुआ था, नेशनल आर्काइव ऑफ इंडिया की 134th foundation day celebrate किया गया था। नेशनल आर्काइव ऑफ इंडिया का फॉर्मेशन 11 march 1891 को हुआ था। तो यहाँ इसलिए इस डिजिटल एग्जीबिशन को लगाया गया जहां पर सुभाष चंद्र बोस जी की डॉक्यूमेंट्री, इसके अलावा <coughs> उनका बर्थ, उनकी सिविल सर्विस एग्जाम का रिजल्ट और इनका क्या यहाँ पे स्ट्रगल रहा है ड्यूरिंग the freedom movement, वो सारी चीजों को यहाँ पे शोकेस किया गया है। तो सुभाष अभिनंदनम डिजिटल एग्जीबिशन किसने लॉन्च किया है? तो आंसर हो जाएगा अर्जुन राम मेघवाल ने किया है। नेशनल आर्काइव ऑफ इंडिया का फॉर्मेशन कब हुआ था? 11 मार्च 1891 को हुआ था। हमने अभी रिसेंटली कौन सा फाउंडेशन सेलिब्रेट किया है? तो 134। समझ रहे हो ना, क्वेश्चन भी बताते जा रहे हो कैसे क्वेश्चन बनते हैं। चलिए अब यहाँ पे भारत पशुधन, recently prime minister Narendra Modi ji ने भारत पशुधन इनिशिएटिव को लॉन्च किया है। ठीक है, इस इनिशिएटिव के बारे में हम थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। तो भारत पशुधन initiative, a digital database for livestock animal in the country. हमारे देश में जितने भी आप कह सकते हैं जानवर हैं, घरेलू जानवर हैं, उनका एक डिजिटल डेटाबेस तैयार करने के लिए भारत पशुधन इनिशिएटिव को लॉन्च किया है। इसमें बोला गया कि हमारे देश में लगभग 30.5 करोड़ आपको यहाँ पर लाइव स्टॉक एनिमल्स देखने को मिलते हैं, उनमें से 29.6 करोड़ की हमने प्रॉपरली टैगिंग कर ली है। टैगिंग आपने देखा होगा, उनके पास एक आईडी लगी होती है, आपने किसी काऊ को देखा होगा, एक पीला कलर का एक आईडी लगा होता है। ठीक है, उसी टैगिंग के बारे में बात हो रही है। यहाँ पर हर एक एनिमल को आप देखेंगे 12 डिजिट का एक आईडी टैग अलॉट किया जाता है। ठीक है, जिससे इसका मकसद क्या है, फार्मर्स को एम्पावर करना और ट्रेसेबिलिटी सिस्टम कि किसी की काऊ घूम गई है, गाय कहाँ है, कैसे ढूंढना है, तो ट्रेसेबिलिटी के लिए अगर उनको कोई डिसीज हो जाती है तो डिसीज को मॉनिटर करने के लिए यहाँ पर 12 डिजिट का एक टैग आईडी आपने देखा होगा एनिमल्स को लगाया जाता है। यही है आपका भारत पशुधन, जिसका काम है इस डिजिटल डेटाबेस को, जो हमारे लाइव स्टॉक एनिमल है उनका डिजिटल डेटाबेस रेडी करना है। ठीक है, इसको डेवलप किसने किया है? तो under the National Digital Livestock Mission by the Department of Animal Husbandry and Dairying, Ministry of Fishery, Animal Husbandry and Dairying ने इसको डेवलप किया है। तो अगर आपसे पूछा जाए पशुधन आप इनिशिएटिव किसने लॉन्च किया या किसने इस पोर्टल को डेवलप किया है, तो आंसर हो जाएगा Ministry of Fishery, Animal Husbandry and Dairying under the National Digital Livestock Mission. अभी जो नेशनल डिजिटल लाइवस्टॉक मिशन है ना, इसे हमारे देश में 2014-15 में लॉन्च किया गया था। ठीक है, इसके अलावा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने एक और काम किया है, 1962 फार्मर ऐप को लॉन्च किया है। क्या है ये? 1962 फार्मर ऐप भी लॉन्च किया है, which provide access to record of all data and information present within the Bharat Pashudhan database. ये जो भारत पशुधन डेटाबेस है, जो डिजिटल डेटा आप स्टोर कर रहे हो, उसको एक्सेस करने के लिए, उसकी इंफॉर्मेशन को देखने के लिए 1962 फार्मर एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया है। आइए अब यहाँ पे एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात हो रही है, which is National Dairy Development Board, जिसका फॉर्मेशन 16 जुलाई को 1965 में हुआ था। फाउंडर है बर्गिश कुरियन, जिनको हम फादर ऑफ व्हाइट रिवॉल्यूशन भी कहते हैं। चेयरमैन है डॉक्टर मिनीश शाह और ओनर कौन है? Ministry of Fishery, Animal Husbandry and Dairying.
क्वेश्चन देख लेते हैं। Identify incorrect statement about the Bharat Pashudhan. चार स्टेटमेंट है, मैं आपको बताती हूँ। भारत पशुधन का मकसद है digital database for the livestock animal तैयार करना। हमारे देश में जितने भी घरेलू जानवर हैं उनका एक डिजिटल डेटाबेस तैयार करने के लिए भारत पशुधन को लॉन्च किया है। इसे under the national digital livestock mission develop किया गया है, बिल्कुल। और इस मिशन की शुरुआत 2014-15 में हुई थी, ठीक है। यहाँ पर हर एक एनिमल को आप देखेंगे 15 डिजिट की एक यूनिक आईडी दी जाती है। इसके अलावा 1962 फार्मर एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया है, जिससे इस डेटाबेस या इंफॉर्मेशन को एक्सेस किया जा सकता है। कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे इनकरेक्ट है? तो देखिए, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन तभी आप सॉल्व कर पाएंगे जब आप किसी न्यूज़ को थोड़ा सा डीप जाके पढ़ेंगे, क्योंकि आजकल जो ग्रेजुएशन लेवल के एग्जाम है, जैसे कि सीपीओ एग्जाम है, सीजीएल एग्जाम है, ऐसे ऊपर ऊपर के क्वेश्चन नहीं आते। हाँ, एसएससी जीडी की अगर बात कर रहे हो तो हाँ सिंगल लाइनर काफी है, बट जब थोड़ा सा हायर लेवल एग्जाम में जाते हो ना तो क्वेश्चन थोड़ा सा लेवल बढ़ चुका है, राइट। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा कि ये 15 डिजिट की आईडी नहीं है, ये 12 डिजिट की आईडी है, मतलब ऑप्शन सी इनकरेक्ट है, बाकी सब तो सही है। ऑप्शन सी बिल्कुल सही आप लोग ने बताया, option C very good. A K Chaudhary, Kittu और रूपाली हमेशा अवेलेबल रहते हैं और हमेशा आंसर भी करते हैं, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट है, The Cabinet Committee on Economic Affairs has increased the MSP, minimum support price for raw jute for 24-25 season by the blank to 5,335 rupees per quintal. तो बोला ये जा रहा है कि रिसेंटली अभी हमारी जो cabinet committee on economic affairs है उन्होंने रॉ जूट पे, कच्चे जूट पर MSP increase कर दी है। कितने रुपए इंक्रीज करके ये अमाउंट 5,335 प्रति क्विंटल कर दिया गया है। तो 285 रुपीज MSP को इंक्रीज किया है। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आइए हम थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं कि क्या क्या हुआ है। Cabinet Committee on Economic Affairs has increased the minimum support price for raw jute for 24-25 season by 285 rupees to 5335 per quintal. तो आज हमारे देश में रॉ जूट की MSP कितनी है? तो 5335 रुपए पर क्विंटल है। जूट पे अगर हम देखेंगे तो MSP कितनी इंक्रीज की है? 285 रुपीज। अच्छा, हमने कुछ दिन पहले शुगर कैन का हमने FRP देखा था, याद आया? शुगर केन की हमने FRP भी डिस्कशन किया था, कितना था? 340 रुपए पर क्विंटल, याद आ गया? ये क्वेश्चन ऐसे डायरेक्टली एग्जाम में बन जाते हैं समटाइम। इसके अलावा इन्होंने बताया कि 2014-15 से लेकर 24-25, मतलब इन 10 इयर्स में 122% MSP में ग्रोथ हुई है, ऐसा इन्होंने बताया। इन्होंने कहा कि 2014-15 में रॉ जूट पे MSP 2400 पर क्विंटल थी, लेकिन अब कितनी हो चुकी है? 5335 पर क्विंटल हो चुकी है। इसका फायदा सबसे ज्यादा कहाँ होगा? जूट फार्मर्स को होगा, specially in West Bengal, Bihar and Assam, ठीक है।
Next, Union Cabinet approved Uttar Purva Transformative Industrial Scheme 2024। उत्तर पूर्व किसको कहते हैं? जो नॉर्थ ईस्ट है उसको ही तो उत्तर पूर्व कहते हैं। मतलब ये जो स्कीम है बेसिकली नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट के लिए यूनियन कैबिनेट ने लॉन्च की है, जिसका नाम है उन्नति। तो आपसे डायरेक्टली एग्जाम में प्रश्न बनेगा कि <coughs> उन्नति का फुल फॉर्म क्या है। ठीक है, उन्नति का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो उत्तर पूर्व ट्रांसफॉर्मेटिव इंडस्ट्रियल स्कीम 2024 है उन्नति। रिसेंटली कैबिनेट ने इसको अप्रूव दिया है, जिससे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हो सके और एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो। मतलब एक तरीके से उद्योगों का विस्तार करने के लिए और यूथ को रोजगार देने के लिए इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया है। और जिससे इकोनॉमिक एक्टिविटी होंगी, नए इंफ्रास्ट्रक्चर बनेंगे, नई कंपनी खुलेंगे, तो ऑब्वियस सी बात है एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। इसलिए इस स्कीम को लॉन्च किया गया है for the period of 10 years, 10 सालों के लिए है। इसके लिए जो बजट है आप देखेंगे 10037 करोड़ रुपीस है, लगभग 10,000 करोड़ रुपए का बजट है। ठीक है, for the period of 10 years, जिसमें एडिशनल 8 इयर्स होंगे फॉर कमिटेड लाइबिलिटीज। ठीक है, अब ये स्कीम अगर आप देखेंगे कब से इफेक्ट में आएगी, तो scheme will be effective from the date of notification से इफेक्ट में है। कब तक के लिए? तो 31 मार्च 2034, ठीक है, 31 मार्च 2034 के लिए ये स्कीम आपको वैलिड देखने को मिलेगी, मतलब 10 इयर्स के लिए है। अब ये पार्ट ए और पार्ट बी क्या है, या जोन ए जोन बी क्या है? तो जोन ए वो एरिया या वो डिस्ट्रिक्ट है जो इंडस्ट्रियली एडवांस डिस्ट्रिक्ट है, और जोन बी वो होते हैं जो बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट होती हैं। तो उस हिसाब से यहाँ पे जोन ए और जोन बी बनाया गया है। ठीक है, ये तो मैंने बता ही दिया कि लगभग 10,000 करोड़ रुपीस का इन्वेस्टमेंट है for the period of 10 years. अब कमेंसमेंट ऑफ the production और operation, all eligible industrial unit to commence their production और operation within 4 year from the grant of registration. तो आप अपने प्रोडक्शन को विद इन 4 इयर्स चालू कर सकते हैं जैसे ही आपको ग्रांट ऑफ रजिस्ट्रेशन मिलता है। जैसा कि मैंने कहा, इन्होंने डिस्ट्रिक्ट्स की दो कैटेगरी बनाई है, जोन ए है और जोन बी है। ठीक है, जोन ए थोड़े से एडवांस है और जोन बी जो है वो बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे। अब फंड की बात करते हैं तो 60% जो है वो पार्ट ए के लिए है, जो कि आपके 8 नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट को कवर करता है। Remaining 40% first in first out के लिए आपको देखने को मिल जाएगा। इस स्कीम को इम्प्लीमेंट कौन करेगा, कौन फंड का अलॉटमेंट करेगा, रजिस्ट्रेशन कराएगा कंपनीज का, यूनिट्स का? तो आंसर हो जाएगा department for promotion of industry and internal trade, मतलब DPIIT, जो कि ministry of commerce and industry के अंदर काम करता है, ये पूरा इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करने का काम करेगा। ठीक है, इतनी चीजें। अब यहाँ पे नेशनल लेवल और स्टेट लेवल पे एक कमेटी भी बनाई जाएगी जो कि मॉनिटर करेगी, जिससे प्रॉपर ट्रांसपेरेंसी रहे और इंसेंटिव को इजीली क्लेम किया जा सके।
चलिए क्वेश्चन क्या बनेगा कि यूनियन कैबिनेट ने रिसेंटली उन्नति स्कीम को लॉन्च किया है, इसके लिए फाइनेंशियल बजट कितना है? तो 10037 करोड़, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है अटल इनोवेशन मिशन। जल्दी से बताओ, अच्छा अटल इनोवेशन मिशन को कब लॉन्च किया था? बाय the NITI Aayog. ठीक है, नीति आयोग का है ये अटल इनोवेशन मिशन। आप मुझे बताइए इसे कब लॉन्च किया गया था, बाकी हम जो करंट अफेयर डिस्कस करेंगे तो उसको हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, so Atal Innovation Mission recently collaborated with which company to set up frontier technology lab in the school? तो स्कूल में लैब्स को सेटअप करने के लिए जिससे बच्चों को एआई, ब्लॉकचेन, नई इनोवेशन एंड टेक्नोलॉजी के बारे में सिखाया जा सके, तो किस कंपनी और अटल इनोवेशन मिशन के बीच में एक एग्रीमेंट साइन हुआ है? आंसर हो जाएगा मेटा, ऑप्शन ए। ठीक है, तो रिसेंटली नीति आयोग का Atal innovation mission and Meta ने कोलैबोरेशन किया है to set up frontier technology lab in the school, जो कि स्टूडेंट को एम्पावर करता है इनोवेशन में, जिससे वो advance technology, artificial intelligence, virtual reality, robotics, cyber security, 3D printing, blockchain जैसी टेक्नोलॉजी को सीख सके। ठीक है, मेटा क्या करेगा? मेटा का काम होगा इस फ्रंटियर टेक्नोलॉजी लैब्स को सेटअप करने के लिए फाइनेंशियल सपोर्ट करना, तो फाइनेंशियल सपोर्ट मेटा करेगा, और जबकि अटल इनोवेशन मिशन जो है वो नॉलेज पार्टनर रहेगा। नॉलेज पार्टनर कौन रहेगा? अटल इनोवेशन मिशन रहेगा। इस मिशन को 2016 में नीति आयोग ने लॉन्च किया था। किसके लिए? तो हमारा इनोवेशन कल्चर और एंटरप्रेन्योरशिप को कंट्री में इंप्रूव करने के लिए। चलिए, अब ये कौन है भाई? सभी को पता है ये बांग्लादेश की है प्राइम मिनिस्टर, जिनका नाम है शेख हसीना, और इन्होंने रिसेंटली कहा है कि जितने भी मुस्लिम कंट्रीज हैं उन सब के लिए just like a European nation एक करेंसी होनी चाहिए। जैसे कि यूरोपियन नेशन जो हैं उनके बीच में एक ही करेंसी चलती है which is euro, euro में वो ट्रांजेक्शन करते हैं। वैसे ही जो मुस्लिम्स कंट्री हैं उनके बीच में भी एक ही करेंसी होनी चाहिए जिससे हम सोशल इकोनॉमिक डेवलप भी कर सके और हमारे बीच में जो ट्रांजेक्शन है, जो ट्रेड है, वो भी इंप्रूव हो सके। ऐसा इन्होंने कहा है ड्यूरिंग the D8 summit. आइए इस पर डिस्कशन कर लेते हैं। Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina said the Muslim countries could introduce a common currency like the European Union to boost trade and commerce among them. The pitch was made during the D8 conference in the Dhaka. D8 क्या है? तो D8 उन 8 मुस्लिम कंट्रीज का एक ग्रुप है जिसकी पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है। तो मोस्ट पॉपुलेटेड 8 कंट्रीज का ग्रुप, मुस्लिम कंट्रीज का ग्रुप आपको D8 देखने को मिलेगा, जिसमें आपको क्या क्या मिलेगा देखेंगे: Bangladesh, Egypt, Indonesia, Iran, Malaysia, Nigeria, Pakistan and Turkey. Done.
नेक्स्ट क्वेश्चन कैसे बनेगा कि which prime minister advocates for the adoption of common currency among the Muslim nation? Answer हो जाएगा बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर है ये, ऑप्शन सी। ठीक है, जैसे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ समय पहले कहा था कि हम 2025 तक गगनयान मिशन को लॉन्च करेंगे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा था कि हम 2035 में अपना पहला स्पेस स्टेशन बना लेंगे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा है कि हम चंद्रयान 4 मिशन को 2028 तक लॉन्च कर देंगे। वैसे ही यहाँ पे समुद्रयान, तो समुद्रयान को 2025 तक लॉन्च किया जाएगा, ऐसा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कहती है। ठीक है, तो समुद्रयान मिशन क्या है ये समुद्रयान? तो गगनयान में तो हम 3 क्रू मेंबर्स को भेज रहे हैं स्पेस में, वैसे समुद्रयान में हम 3 क्रू मेंबर्स को कहाँ भेजेंगे? समुद्र के अंदर भेजेंगे रिसर्च वर्क करने के लिए, deep research inside the sea. ठीक है, तो Samudrayaan mission is aim to sending 3 personnel to the 6000 metre depth in the vehicle called the Matsya 6000 for the exploration of deep sea resources. तो समुद्रयान मिशन में जो यहाँ पर आप व्हीकल देख रहे हैं जिसके जरिए 3 व्यक्ति नीचे समुद्र में 6000 मीटर की गहराई पे जाएंगे रिसर्च वर्क करने के लिए, उसका नाम क्या है? मत्स्य 6000 है। ठीक है, ये नीचे की तरफ जाएंगे कब? 2025 में, और स्टडी करेंगे डीप ओशियन की। समुद्रयान मिशन, जिसको हम डीप ओशियन मिशन के नाम से भी जानते हैं, 2021 में सेंट्रल गवर्नमेंट ने, मतलब मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस ने इस प्रोजेक्ट को अप्रूव दिया था। ठीक है, इस प्रोजेक्ट का जो टाइमलाइन है वो 5 इयर्स का है, 2021 से 25-26, तो 2025 में इसको लॉन्च किया जाएगा। ठीक है, अभी जो वेसल्स है उसको डेवलप किसने किया है? वो मत्स्य जो वेसल है जो नीचे जाएगा, इसको चेन्नई बेस्ड एक national institute of ocean technology है, उनके द्वारा इस वेसल को डिजाइन किया गया है। अगर इस वेसल की हम ऑपरेशनल कैपेबिलिटी देखते हैं तो उसका एंडोरेंस कितना है? 12 आवर है, लेकिन इसको 96 आवर तक एक्सटेंड किया जा सकता है in the case of emergency. अब बात करते हैं क्या और किसी कंट्री का अपना डीप ओशियन मिशन है, क्रू मिशन है? आंसर है yes. USA, Russia, China, France और जापान ऑलरेडी इस मिशन को लॉन्च कर चुके हैं। अब इंडिया की बारी है और 2025 में इंडिया भी इसे लॉन्च करेगा। डन। नेक्स्ट, अश्विनी वैष्णव कौन है ये? Union minister for communication, electronics and information technology को संभालते हैं अश्विनी वैष्णव, और उन्होंने रिसेंटली इंडिया का fastest made in India router launch किया है। ठीक है, जिसकी स्पीड आप देखेंगे 2.5 TBPS, मतलब टेराबाइट्स पर सेकेंड आपको स्पीड देखने को मिलेगी। तो India's fastest and indigenously designed IP/MPLS, मतलब multi protocol level switch router was launch in the Bengaluru by the Ashwini Vaishnaw. ये इंडिया का फास्टेस्ट है जिसकी कैपेसिटी 2.5 टेराबिट्स पर सेकेंड की आपको देखने को मिलेगी। इसे किसने डिजाइन किया है? तो इसको पूरा जो इम्प्लीमेंट किया या डिजाइनिंग किया है वो डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकॉम, CDOT और निवित्ती के द्वारा इसको डिजाइन एंड डेवलप किया गया है।
नेक्स्ट है, where is the Asian river rafting championship being organised? तो एशियन रिवर राफ्टिंग चैंपियनशिप कहाँ पे ऑर्गेनाइज की गई रिसेंटली, अभी कंक्लूड हुई है? आंसर हो जाएगा शिमला में। ठीक है, ऑप्शन बी। तो हिमाचल प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर है सुखविंदर सिंह सिक्खू, इन्होंने बेसिकली इनॉग्रेट किया था एशियन रिवर राफ्टिंग चैंपियनशिप को, जो कि 4 मार्च से लेकर 9 मार्च के बीच में सतलज रिवर में हुई थी। कहाँ पर? शिमला में। अब इस पूरे चैंपियनशिप में आप देखेंगे कि विनर कौन है, तो ईरान। ईरान की वीमेन्स टीम फर्स्ट प्लेस पे आई है एशियन रिवर राफ्टिंग चैंपियनशिप में। वहीं इंडिया ने सिल्वर मेडल, इंडिया की एक टीम ने सिल्वर मेडल और एक और टीम ने इंडिया की ब्रॉन्ज मेडल यहाँ पे जीता है। ठीक है, नेक्स्ट है, who won Santosh trophy 2024? Santosh trophy का रिलेशन फुटबॉल से है और फुटबॉल जो सर्विसेज है उन्होंने इस ट्रॉफी को जीता है। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, संतोष ट्रॉफी अरुणाचल प्रदेश में इसका फाइनल हुआ था एज we discuss. ठीक है, 77th edition recently conclude हुआ है। फाइनल मैच सर्विसेज और गोवा के बीच में हुआ था, जिसमें सर्विसेज ने बीट किया गोवा को और 7th time इस टाइटल को जीत लिया है। तो सर्विसेज का ये 7th number का टाइटल है। सर्विसेज के गोल कीपर है जिनका नाम है सैयद बिन अब्दुल कादिर, ये प्लेयर ऑफ the match रहे हैं। ठीक है, सबसे सक्सेसफुल टीम संतोष ट्रॉफी की कौन सी रही है? वेस्ट बंगाल। इन्होंने 32 टाइटल अभी तक जीते हैं। इस टूर्नामेंट की शुरुआत 1941 में आपको देखने को मिल जाएगी। चलिए, recently 71st Miss World competition India में कंक्लूड हुआ है। तो मिस वर्ल्ड कौन रही है? तो चेक रिपब्लिक की रही है कौन? Kristina Plíšková, option A. Prime Minister Narendra Modi ने रिसेंटली कहां पर सेला टनल को इनॉग्रेट किया है? तो सेला टनल अरुणाचल प्रदेश में बीआरओ ने इसको डिजाइन किया है। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, अंडर the प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना कितनी सब्सिडी एक्सटेंड कर दी गई है for the next financial year? तो 300 रुपये पर सिलेंडर 12 रिफिल तक। ऑप्शन डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। Operation Kamdhenu recently seen in the news is launched by which state or UT to curb cattle smuggling? Cattle की तस्करी को, जानवरों के बेचने को रोकने के लिए बेसिकली एक ऑपरेशन शुरू हुआ है which is operation Kamdhenu, और इस ऑपरेशन को जम्मू एंड कश्मीर में शुरू किया गया था। ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर की पुलिस ने। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, Poshan Pakhwada recently seen in the news is organised by which ministry? तो पोषण, किसको पोषण देना है? बच्चों को देना है, महिलाओं को देना है, तो कौन करेगा इसका लॉन्च? तो ministry of women and child development ने पोषण पखवाड़ा को रिसेंटली लॉन्च किया है। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, जिसकी थीम है पोषण भी पढ़ाई भी। ये 15 दिनों का इनिशिएटिव है, 9 मार्च से 23 मार्च तक चलना है। इसका मकसद क्या है? न्यूट्रिशन को प्रमोट करना amongst the childrens and the womens. Ministry of women and child development ने इसको लॉन्च किया है। अभियान को कब लॉन्च किया गया था? 8 मार्च 2018 में लॉन्च किया गया था। और पोषण का फुल फॉर्म है prime minister's overarching scheme for holistic nutrition. Next, what is the generation of advanced medium combat aircraft that was recently approved by the Cabinet Committee on Security? यहाँ पर देखिएगा, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने रिसेंटली यहाँ पर DRDO को बोला है कि आप एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट को रेडी करो, जिसके कारण DRDO ने प्रोटोटाइप रेडी करने बोला है। फिर प्रोटोटाइप को फाइनल करने के बाद क्या किया जाएगा? HAL को दिया जाएगा for the design and development. तो कितने यहाँ पर हम एडवांस मीडियम कॉम्बैट एयरक्राफ्ट बना रहे हैं? 5, ऑप्शन डी। NHPC के चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बन गए हैं? कल हमने देखा था, राजेंद्र प्रसाद गोयल। ठीक है, नेक्स्ट, कौन सा ऐसा डिफेंस फोर्स है जो एवरी ईयर 10 मार्च को अपना राइजिंग डे या फॉर्मेशन डे सेलिब्रेट करता है? तो हमने देखा था CISF, इसका फॉर्मेशन 10 मार्च को 1969 में हुआ था। ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब इस क्वेश्चन का आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में बताएंगे कि कौन सी कंट्री है जिसे prestigious measles and rubella champion global award दिया गया है। 4 देशों के नाम है, सही आंसर आपको हमें बताना है, ठीक है। और कम से कम 5 ऐसी बीमारियों के नाम बताएंगे आप लोग कमेंट सेक्शन में जो कि वायरस के कारण होती है। क्लियर? I think आपको पूरा करंट अफेयर समझ में आया होगा। कल के वीडियो में हम CAA के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं हम कल। Take care.